Hello everyone, welcome back to my kitchen. तो आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं संडे स्पेशल लंच में chicken pulao बनाने की रेसिपी, जिसे हम बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से बनाएंगे और ये वन पॉट में बनके तैयार हो जाता है। और यकीन मानिए ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होता है। अगर आप इसे एक बार बना लेंगे ना तो आप इसे हर बार बनाएंगे और इसे बनाना भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने डेढ़ कप राइस लिया है, ये बासमती राइस है। इसे हम अच्छे से धो लेंगे। तो इसमें हम पानी डालेंगे और दो से तीन पानी इसे हम अच्छे से क्लीन कर लेंगे। और इसको धोने के बाद इसमें हम थोड़ा और पानी डालेंगे और इसे ऐसे ही भिगो के छोड़ देंगे। तो जब तक हमारा चावल सोख हो रहा है तब तक हम एक कुकर लेंगे और इसमें एक बड़े चम्मच तेल और एक चम्मच घी ऐड करेंगे। और घी डालने के बाद जब ये हल्के से गर्म हो जाए तब हम इसमें कुछ खड़े गरम मसाले, एक चम्मच Sahi jeera और दो तेज़पत्ता ऐड कर देंगे। अब इन मसालों को हम कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। फिर इसमें चॉप किया हुआ अदरक ऐड कर देंगे, साथ ही एक से दो हरी मिर्च भी ऐड कर देंगे। अब इसे भी हम लगभग एक मिनट तक इन सभी चीज़ों को भून लेंगे। फिर हम इसमें बारीक चॉप किया हुआ दो से तीन मीडियम साइज का प्याज ऐड कर देंगे और प्याज को हमें अच्छे से हल्का सा गोल्डन कलर आने तक रोस्ट करना है। प्याज को भुनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी इसमें एक अच्छा सा फ्लेवर और टेस्ट आता है। तो आप इसे ढक दें और इसको अच्छे से भून लें। इसे हम बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे और इसे भून लेंगे। ये जो chicken pulao बनता है ये एकदम बिरयानी की तरह ही लगता है। आप एकदम आसानी से इस रेसिपी को बना के तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो प्याज है वो भी अच्छे से रोस्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें दो चम्मच Ginger garlic paste ऐड कर देंगे। जिंजर गार्लिक को पेस्ट को अब हम अच्छे से हल्का सा भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए, ताकि जो इसका कच्चापन है वो निकल जाए। फिर हम इसमें आधा केजी चिकन ऐड कर देंगे। चिकन को पहले मैंने अच्छे से दो से तीन पानी धो के और इसमें एक बार मैंने नींबू वाले पानी से धो लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधे चम्मच जीरा पाउडर और आधे चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इन सबको मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसमें हम एक बड़े साइज का कटा हुआ टमाटर ऐड कर देंगे और टमाटर डालने के साथ ही हम इसमें नमक भी ऐड कर देंगे। तो आप इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दें और बस इन सबको अब हम मिक्स कर लेंगे और इसे ढककर अच्छे से पकने देंगे। अब इसमें से जो चिकन है उससे पानी रिलीज होगा और चिकन अपने ही पानी में अच्छे से पकेगा। बस इसे हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे और इसे चलाते समय ही इसमें बीच में हम आधे कप दही ऐड कर देंगे। दही को आप पहले अच्छे से फेंट लें तब इसमें ऐड करें और इसे मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसे ढककर इसे थोड़ा सा ड्राई होने तक अभी पकाएंगे। इसे भुनते समय ही इसमें हम डेढ़ चम्मच बिरयानी मसाला ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ बिरयानी मसाला की जगह गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, तो वो आप एक छोटे चम्मच ऐड करें।
यहाँ पर बिरयानी मसाला डालने से इसमें एक बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है और ये खाने में बिरयानी की तरह ही लगती है और बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो बस इन सबको मिक्स कर लेंगे और ढककर इसे थोड़ा सा और पका लेंगे। जब चिकन पूरी तरह से ड्राई हो जाए और साइड से हल्का सा ऑयल दिखने लगे, तब हम इसमें फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया और पुदीना ऐड करेंगे। यहाँ पर मेरे पास फ्रेश पुदीना नहीं था तो मैंने ड्राई पुदीना का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास फ्रेश हो तो आप वो यहाँ ऐड कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर इसमें गर्म पानी ऐड कर देंगे। आप एकदम ठंडा पानी यूज नहीं करें, हल्का सा गुनगुना भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और पानी डालने के बाद इन सबको मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के साथ ही हम इसमें दो स्लाइस में कटा हुआ नींबू का टुकड़ा ऐड कर देंगे और साथ ही जो हमने राइस को सोक करके रखा था उसका पानी निकाल कर चावल को इसमें ऐड कर देंगे। और चावल को डालने के बाद एक बार फिर हम इन सबको अच्छे से चला देंगे और चलाने के बाद हम कुकर का ढक्कन ऊपर से ही ऐसे ही सिर्फ इस पर रख देंगे। अभी हम इसका लीड पूरी तरह से नहीं लगाएंगे, बस इसके ऊपर हम रख देंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। एक बार जब ये उबलने लगेगी तो चावल जो है वो हल्के से ऊपर आ जाएंगे। तब हम इसमें थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। साथ ही हम इसमें थोड़ा सा बिरयानी मसाला पाउडर ऐड करेंगे और एक चम्मच घी ऐड कर देंगे। इससे जो इसका अरोमा है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम यहाँ पर कुकर का लिड लगाकर दो सीटी आने तक इसे पका लेंगे। तो यहाँ पे मैंने हाई फ्लेम पर दो सीटी लगा लिया है और आप देख सकते हैं जो बिरयानी है हमारी, जो पुलाव है वो बनके तैयार हो चुकी है। इसकी पूरी सीटी अपने आप निकलने के बाद ही आप इसका लीड हटाएं। तो इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा आसानी से जो chicken pulao है वो बनके तैयार हो जाता है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे आप सलाद और रायते के साथ सर्व करें, ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो राइस है वो पूरी तरह से एकदम खिले खिले बने हुए हैं। तो इस तरीके से आप ही इसे बनाइए। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.